नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं बिहार एसआई प्रारंभिक परीक्षा 2020 का प्रैक्टिस सेट नंबर 8। इससे पहले दोस्तों हम 7 प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों यह practice set platform Rukmini book से हम करा रहे हैं, जिसमें हम लोग 100 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करेंगे। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो हम डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, वहां से आप जाकर के इसे प्राप्त कर लीजिएगा। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट था कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट था कि आप पूरा वीडियो को देखिएगा, क्योंकि जो भी इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है वो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। आज का पहला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, कह रहा है कि राष्ट्रीय गान के मूल रूप में पद है। कह रहा है पहला क्वेश्चन कि राष्ट्रीय गान के मूल रूप में पद है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 5 पद है। दोस्तों आप लोगों को 3 सेकंड का समय क्वेश्चन के लिए दे रहे हैं, आप लोग कोशिश कीजिए इसको बनाएं। तो राष्ट्रीय गान के मूल रूप में आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 5 पद है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है कि नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित दर्रा है। तो 2 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पालघाट। पालघाट दर्रा जो है वह नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित है, और पालघाट जो है यह 530 मीटर ऊंचाई इसकी है और कोयम्बटूर और कोचिन के बीच का संपर्क मार्ग है। और ऑप्शन नंबर ए में जो दिया है थालघाट, तो थालघाट दर्रा नासिक और मुंबई के बीच का संपर्क मार्ग है। उसके बाद ऑप्शन सी में दिया है भोरघाट, तो भोरघाट दर्रा जो है मुंबई और पुणे के बीच का संपर्क मार्ग है। उस नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन। तीन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश महामारी के दौरान राष्ट्रीय चुनाव कराने वाला पहला देश है? तो 3 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दक्षिण कोरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है कि तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। तो 4 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डोडा बेटा जो है वह तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत दोदा बेटा है, और दोदा बेटा की ऊंचाई जो है वह 2637 मीटर है, जो दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। और दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है वह अनाईमुदी है, जिसकी आपका ऊंचाई छब्बीस सौ मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है कि वार्षिक करागा उत्सव समारोह प्रतिवर्ष लगाया गया है। करागा त्यौहार मुख्य रूप से डैश राज्य में मनाया जाता है। तो पाँच का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कर्नाटक राज्य में करागा त्यौहार मुख्य रूप से मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है कि तीन और भारत से जो राज्य बांग्लादेश से घिरा है उसका नाम है। तो छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि त्रिपुरा। तीन ओर से भारत का त्रिपुरा राज्य बांग्लादेश से घिरा है और भारत के रा, भारत के राज्य जो चीन की सीमा से जुड़े हैं वह आपके हो जाएंगे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम तथा अरुणाचल प्रदेश। अभी आपको जम्मू कश्मीर जो है तो जम्मू कश्मीर ना हो के आपको लद्दाख हो जाएगा, तो लद्दाख हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश हो जाएगा, उत्तराखंड हो जाएगा, सिक्किम हो जाएगा और अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, जो आपकी चीन की सीमा से सटे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है कि इजराइल के हिलेल फुरस्टेनबर्ग, इजराइल के हिलेल फुरस्टेनबर्ग और रूस के अमेरिकी ग्रेगरी मार्गुलिस को वर्ष 2020 के लिए किस प्रतिष्ठित पुरस्कार का विजेता चुना गया है? तो सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एबेल पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि नई दिल्ली का शिलान्यास, नई दिल्ली का शिलान्यास 15 दिसंबर 1911 को, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा आठ का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सम्राट जॉर्ज पंचम ने किया। नई दिल्ली का शिलान्यास 15 दिसंबर 1911 को सम्राट जॉर्ज पंचम ने किया और लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय आया था, जो भारत के वायसराय था। और 12 दिसंबर 1911 ईस्वी को दिल्ली राजधानी बनाने की घोषणा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है कि विख्यात चित्रकला राजा रवि वर्मा ने तैल चित्रकला सीखी, तो नौ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि थियोडोर जेनसन से। राजा रवि वर्मा केरल के राजा थे, जो प्रसिद्ध चित्रकार भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की सर्वाधिक चर्चित पुस्तक है, तो दस का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि discovery of India. Jawaharlal Nehru, Nehru का सर्वाधिक प्रसिद्ध पुस्तक डिस्कवरी, डिस्कवरी ऑफ इंडिया है और डिस्कवरी ऑफ इंडिया की रचना जवाहरलाल नेहरू ने अहमदाबाद जेल में रह कर की, जब वे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बंदी बनाए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है, इसमें मैथ है, हम आपको पीडीएफ दे देंगे, आप वहां से बना लीजिएगा। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है, तो बारह का राइट आंसर आपका हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सूर्य ग्रहण के समय। सूर्य और पृथ्वी के बीच जब चंद्रमा आता है तब सूर्य ग्रहण लगता है और सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के दिखाई देने वाले भाग को सूर्य किरीट यानी कि कोरोना कहते हैं, या कोरोना कहते हैं। सूर्य के, सूर्य के आपको सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के दिखाई देने वाला जो भाग होता है उसको हम लोग सूर्य किरीट कहते हैं। और चंद्र ग्रहण के बारे में जान लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए में जो दे रहा है तो चंद्र ग्रहण जो है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आती है तो आपको चंद्र ग्रहण लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि स्वेज नहर की लंबाई, स्वेज नहर की लगभग लंबाई है, तो तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि एक सौ अड़सठ मीटर। स्वेज नहर में आवागमन अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक के काल में प्रारंभ हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अच्छा, स्वेज नहर के बारे में जान लेते हैं कि कहाँ से गुजरती है। तो स्वेज नहर जो है वह आपको भूमध्य सागर एवं लाल सागर को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपको फोर्टीन कह रहा है चौदह कि भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम विजेता साहित्यकार थे, तो आपका चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मलयालम साहित्य के। भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम विजेता साहित्यकार थे मलयालम साहित्य के। और आपको जो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार का आरंभ कब हुआ था, तो आपको हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार का आरंभ। और किसको दिया गया था प्रथम, जो ये मलयालम भाषा के थे, तो आपको दिया गया था जी शंकर कुरुप को दिया गया था, जो कि वह मलयालम के साहित्यकार थे, उन्हीं को दिया गया था प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि क्वींसबेरी रूल संबंधित है, तो पंद्रह का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मुक्केबाजी से। Queensberry rule, punch, uppercut, knockout, ये सब मुक्केबाजी से संबंधित है। और तीरंदाजी से, तो तीरंदाजी से एंकर, आपका ऑप्शन ए में जो दे रहा है एंकर, क्रिस्टल, हुक आदि जो है तीरंदाजी से संबंधित है। ऑप्शन बी में जो दे रहा है निशानेबाजी, तो निशानेबाजी से बुलसाई, टारगेट शूटिंग निशानेबाजी से संबंधित है। और ऑप्शन नंबर सी में जो दे रहा है बास्केटबॉल, तो three second ring, centre line और रैगिंग, ट्रिबल आदि जो है वह आपके बास्केटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि निम्न में से कौन से मुगल शासक राजपूत माता के गर्भ से, राजपूत माता के गर्भ से आपका जन्म लिए थे? कौन से मुगल शासक राजपूत माता के गर्भ से जन्म लिए थे? तो सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि जहांगीर एवं शाहजहां। मुगल काल में दो शासक जो राजपूत माँ के गर्भ से जन्म लिए थे वह शाहजहां एवं जहांगीर थे। जहांगीर का जन्म 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को सूफी संत शेख सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से हुई और शाहजहां का जन्म 5 फरवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में जगत गोसाई के गर्भ से हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है कि आपका वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किस वायसराय के द्वारा समाप्त किया गया था? तो सत्रह का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि रिपन। रिपन के काल में आपको वर्नाकुलर प्रेस एक्ट समाप्त किया गया था। रिपन जो थे 1880 से चौरासी के बीच भारत का वायसराय थे और इन्होंने अठारह में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त किया और इन्होंने स्थानीय स्वशासन आरंभ किया अठारह सौ बिरासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि अशोक के कलिंग युद्ध के विषय में किस अभिलेख से जानकारी मिलती है? तो 18 का राइट आंसर आप लोग का करना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि तेरहवें शिलालेख से। अशोक के कलिंग युद्ध के विषय में हमें जानकारी तेरहवें शिलालेख से मिलती है। और कलिंग युद्ध कलिंग युद्ध जो हुआ था आपका दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था और इस युद्ध के बाद से आपको वे बौद्ध धर्म को बौद्ध धर्म की ओर आकर्षित हो गए थे आपको अशोक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि शेरशाह द्वारा निर्मित निर्मित एक सड़क सड़क के आजम कहलाती थी, वह थी। तो 19 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कलकत्ता से पेशावर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि भारत में ब्रिटिश की लैसेज फेयर नीति का क्या उद्देश्य था? तो 20 का राइट आंसर आप लोग करना है, तो इसका राइट आंसर आपका 20 का हो जाएगा, 20 का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि भारत कच्चे माल के इंग्लैंड निर्यात और भारत में ब्रिटिश द्वारा तैयार किए गए माल के आयात पर समस्त प्रतिबंधों को हटाना, यही भारत में लैसेज फेयर नीति का उद्देश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि पांडजोल क्या है? पांडजोल क्या है? तो 21 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कोंधारी वन प्रदेशों में मिलने वाली मिट्टी को मिट्टी जो है यही आपको पांडजोल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि 1935 के अधिनियम की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी, तो आपका 22 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि प्रांतों में स्वायत्त शासन की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि अंग्रेजों ने क्रिप्स मिशन को भारत में किस उद्देश्य से भेजा था? तो 23 का राइट आंसर आप लोग करना है, तो 23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इंग्लैंड के युद्ध प्रयत्नों में भारतीयों का सहयोग प्राप्त करने हेतु क्रिप्स मिशन का यह उद्देश्य था। यानी कि अंग्रेजों ने क्रिप्स मिशन को भारत में किस उद्देश्य से भेजा? तो इंग्लैंड के युद्ध प्रयत्नों में भारतीयों का सहयोग प्राप्त करने हेतु। और क्रिप्स मिशन आपको कब आया था? तो क्रिप्स मिशन 23 मार्च 1942 को सर स्टेफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में भारत भेजा गया, क्योंकि उस समय जापान से जापान से रंगून पर कब्जा कर लेने से भारत के सीमांतों पर सीधा खतरा पैदा हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है कि नीति निर्देशक तत्वों में बालकों के लिए निःशुल्क प्राथमिक और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है? तो 24 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अनुच्छेद 45। अनुच्छेद 45 कहता है कि नीति निर्देशक तत्वों में बालकों के निःशुल्क प्राथमिक और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 45 में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि भारत में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? तो 25 का राइट आंसर आप लोगों को करना है। तो 25 का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भारत में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। और एक संघ में मंत्री के, एक संघ के मंत्री व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं और लोकसभा जनता के प्रति उत्तरदायी होते हैं। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनासी के उपबंध में संसद के अंतर्गत लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति को रखा गया है और अनुच्छेद 80 के अंतर्गत राज्यसभा का गठन किया गया है और अनुच्छेद इक्यासी के अंतर्गत लोकसभा का गठन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन 26 कह रहा है कि निम्न में से किस कंपनी ने दृष्टिहीन लोगों के लिए टॉक बैंक कीबोर्ड विकसित किया है? तो 26 का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Google. Next question देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो 27 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उपयुक्त दोनों, यानी कि उत्पत्ति गणना विधि और आय विधि, यानी कि भारतीय, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में उ-, उत्पत्ति गणना विधि और आय विधि का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है कि भारत में चंदन की लकड़ी के वन सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? तो 28 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नीलगिरी की पहाड़ियों में। भारत में चंदन की लकड़ी के वन सर्वाधिक नीलगिरी की पहाड़ियों में पाए जाते हैं और चंदन एक सुगंधित वृक्ष है और चंदन लकड़ी का धार्मिक प्रयोजन भी है और चंदन की लकड़ी दक्षिण भारत में अधिक पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा 29। 29 कह रहा है कि यदि समान पानी में कोई अंडा डाला जाए तो वह डूब जाता है, पर यदि पानी में काफ़ी मात्रा में नमक मिला हुआ हो तो उसमें अंडा डाला जाए तो क्या होगा? तो 29 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अंडा पानी पर तैरता रहेगा। यदि अंडा का तैरना पानी में घनत्व यानी कि नमक मिलाने से बढ़ जाने के कारण ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है कि केंद्र सरकार ने हाल ही में किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर my government corona help desk की शुरुआत की? तो 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि व्हाट्सएप पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है कि यदि किसी वस्तु को गहरी खान की तली से ऊपर लाया जाए और पहाड़ की चोटी पर ले जाया जाए तो उसका भार अधिकतम कहाँ होगा? तो 31 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पृथ्वी तल पर। यदि किसी वस्तु को गहरी खान की तली से ऊपर लाया जाए और पहाड़ की चोटी पर ले जाया जाए तो उसका भार पृथ्वी तल पर सर्वाधिक होगा। यदि पृथ्वी अपनी वर्तमान कोणीय चाल से अगर 17 गुनी अधिक चाल से घूमने लगे तो भूमध्य रेखा पर रखी गई वस्तु का भार शून्य हो जा, हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 32 कह रहा है कि परिदर्शी यंत्र यानी कि पेरिस्कोप का क्या उपयोग है? तो 32 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पनडुब्बियों में से बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए लगा होता है आपका पेरिस्कोप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 33 कह रहा है कि ऊष्मा संचरण की वह विधि जिसमें माध्यम के कण गति नहीं करते हैं कौन सी है? तो 33 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चालन। चालन जो है, चालन के द्वारा ऊष्मा पदार्थ में एक स्थान से दूसरे स्थान तक पदार्थ के कणों को अपने स्थान का परिवर्तन किए बिना पहुंचती है और ठोस में ऊष्मा का संचरण चालन विधि के द्वारा होता है। और संवहन विधि के बारे में जान लेते हैं। तो इस विधि में ऊष्मा का संचरण पदार्थ के कणों के स्थानांतरण के द्वारा होता है और इस प्रकार पदार्थ के कणों में स्थानांतरण से धाराएं बहती है जिन्हें संवहन धाराएं कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 37 में आपको न्यूमेरिकल दिया हुआ है। सितंबर के महीने में अगर 100 वाट के एक बल्ब को 10 घंटे प्रतिदिन जलाया गया तो उस माह में विद्युत ऊर्जा किलोवाट घंटा कितनी खर्च हुई होगी? तो 34 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 30 किलोवाट घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 35 कह रहा है कि जब कोई वस्तु वृत्तीय मार्ग पर एक समान चाल से गति करती है तो, तो 35 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उसका वेग परिवर्तनीय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 36 में मैथ दिया हुआ है, 37 देख लेते हैं। 37 कह रहा है कि जब पानी उबलता है तो इसका ताप, तो 37 का राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर सी, एक समान यानी कि स्थिर रहता है। जब पानी उबलता है तो इसका ताप एक समान स्थिर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 38 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश तापी गैस पाइपलाइन की छठी स्टीयरिंग कमेटी की बैठक की मेजबानी करेगा? तो 38 का राइट आंसर आप लोगों को करना है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है कि निम्नलिखित अक्रिय गैसों में कौन सी वायु में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? तो 39 का राइट आंसर आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आर्गन। आर्गन अक्रिय गैसों, आर्गन अक्रिय गैसों में वायु में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है और आर्गन का प्रयोग विद्युत बल्बों में, विद्युत बल्बों में भरने में किया जाता है, जिसमें विद्युत बल्ब का तंतु ज़्यादा समय तक सुरक्षित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य ने आईसीएमआर से कोरोना वायरस के पूल, पूल परीक्षण शुरू करने के लिए मंजूरी ली? तो 40 का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Uttar Pradesh. Next question देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कि जल की अस्थायी कठोरता किसकी उपस्थिति के कारण होती है? तो 41 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कैल्शियम सल्फेट। जल की अस्थायी कठोरता में मुख्य रूप से कैल्शियम मैग्नीशियम का सल्फेट मिला होता है और जल में सोडियम कार्बोनेट डालकर उबालने से अस्थायी एवं अस्थायी दोनों प्रकार की कठोरता दूर हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 42 कह रहा है कि निम्न में से कौन सी धातु अलौह धातु यानी कि नॉन फेरस मेटल है। तो 42 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि एल्युमिनियम। एल्युमिनियम जो है वह नॉन फेरस मेटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 43 मैथ दिया हुआ है, 44 देख लेते हैं। 44 कह रहा है कि रासायनिक दृष्टि से एंजाइम क्या है, तो 44 का राइट आंसर आपका हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर सी एंजाइम आपको रासायनिक दृष्टि से एक प्रोटीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका 45 कह रहा है कि यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां यानी कि पेड़ पौधे अगर समाप्त हो तो वायुमंडल में किस गैस की कमी हो जाएगी, तो 45 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ऑक्सीजन गैस की कमी हो जाएगी। वायुमंडल में ऑक्सीजन गैस जो है आपका बीस दशमलव नाइन नाइन प्रतिशत आपको पाया जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वह जीरो दशमलव जीरो थ्री परसेंट वायुमंडल में पाया जाता है और नाइट्रोजन जो है अठहत्तर दशमलव जीरो थ्री परसेंट आपको वायुमंडल में नाइट्रोजन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन फोर्टी सिक्स कह रहा है कि हाल ही में प्रसिद्ध त्रिशूर पूरम उत्सव त्रिशूर पूरम उत्सव आरंभ हुआ है, यह किस राज्य से संबंधित है? तो 46 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि यह केरल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 47 करा कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस यानी कि नेशनल टेक्नोलॉजी डे हर वर्ष मनाया जाता है, तो 47 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 11 मई को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि द्वीप सब मर्जेंस रेस्क्यू व्हीकल यानी कि डीएसआरबी कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो 48 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि विशाखापट्टनम में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपको उनचास नंबर मैथ दिया हुआ है, पचास नंबर देख लेते हैं। पचास नंबर कह रहा है कि निम्न में से किसमें क्लोरो क्लोरोफिल नहीं होता है? निम्न में से किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? तो पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कवक यानी कि फंगस। क्लोरोफिल कवक में नहीं पाया जाता है, क्लोरोफिल केवल पादप कोशिकाओं यानी कि सेल में पाया जाता है और जंतु कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान अधिकतम होता है? तो 51 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि वसा का जो ऊष्मीय मान होता है वह आपका अधिकतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 51 कह 52 कह रहा है, माफ कीजिएगा 52 कह रहा है कि मानव शरीर में किस ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड कहते हैं? तो 52 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पिट्यूटरी जो ग्रंथि है उसको हम लोग मास्टर ग्लैंड कहते हैं और मास्टर ग्लैंड पिट्यूटरी ग्लैंड को कहते हैं और यह शरीर का सबसे छोटा ग्लैंड है। और ऑप्शन नंबर ए में जो दे रहा है अग्नाशय, यह शरीर का यह शरीर का दूसरा सबसे बड़ा ग्रंथि है और यह अंतःस्रावी एवं बहिःस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि है। और ऑप्शन नंबर बी में जो दे रहा है थायराइड, थायराइड इसका भार बीस से चालीस ग्राम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि किसे प्रतिष्ठित विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो 53 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि रतन लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 54 का है कि चेचक के टीके का विकास किया, तो 54 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि एडवर्ड जेनर ने। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके का विकास किया एवं टीबी के जीवाणु की खोज की। और आपको ऑप्शन बी में जो लुई पाश्चर दे रहा है तो लुई पाश्चर ने रेबीज के टीके एवं दूध का पाश्चुराइजेशन की खोज की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि national fertilisers national fertilisers limited यानी कि एनएफएल ने स्किल इंडिया पहल को बड़े पैमाने पर बढ़ावा देने हेतु किस संस्थान के साथ एक समझौता ज्ञापन यानी कि एमओयू पर हस्ताक्षर किया? तो 55 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान आईआईटी नांगल, यानी कि ऑप्शन 55 का राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 56 करा है कि 2019 में मिलिट्री इंटेलिजेंस द्वारा शुरू किए गए एंटी जासूसी ऑपरेशन को क्या नाम दिया गया? तो 56 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि operation desert change, operation desert change नाम दिया गया, यानी 56 का राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि हालिया सर्वेक्षण के अनुसार गिर वन क्षेत्र में एशियाई शेरों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो 57 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 29% की वृद्धि हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि आपको 58 कह रहा है कि अफसप्पा, अफसप्पा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। यानी कि हाल ही में अफसप्पा आपको उन्नीस सौ अंठावन के तहत गृह मंत्रालय ने पूरे असम राज्य और छः महीनों के लिए अशांत क्षेत्र घोषित किया। उसके बाद केवल राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासन के पास राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के संपूर्ण हिस्से या कुछ हिस्से को अशांत क्षेत्र घोषित करने की शक्ति। ऑप्शन तीन कह रहा है कि न्यायमूर्ति पीबी जीवन रेड्डी समिति ने अफसपा को समाप्त करने की सिफारिश की थी। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, ये आपको बताना है। तो 58 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि एक और दो सही नहीं है। और आपका न्यायमूर्ति पीबी जीवन रेड्डी समिति ने अफसपा को समाप्त करने की सिफारिश की थी। आपका ऑप्शन तीन जो है सही है और एक और दो सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि मरुस्थलीय पौधे की जड़ें लंबी होती है क्योंकि, तो 59 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि जड़ें पानी की तलाश में लंबी हो जाती है। मरुस्थलीय पौधे की जड़ें लंबी होती है क्योंकि जड़ें पानी की तलाश में लंबी हो जाती है। और मरुस्थलीय पौधे छोटे-छोटे होते हैं क्योंकि यहाँ पानी की कम मात्रा मिलता है तथा कांटेदार वृक्ष भी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर साठ कह रहा है कि भारत में जनसंख्या वृद्धि की दर किस दशक में नकारात्मक रही? तो साठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ इक्कीस के बीच आपका जनसंख्या जो है वृद्धि नकारात्मक रही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इकसठ कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई? तो इकसठ का राइट आंसर आपका हो जाएगा option number A, regulating act सत्रह सौ तिहत्तर। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई और रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अधीन सत्रह सौ चौहत्तर में सुप्रीम कोर्ट कलकत्ता में स्थापित किया गया। और इसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश जो थे वह एलिजा इम्पे थे, वह सुप्रीम कोर्ट जो कलकत्ता में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 62 कहा कि अशोक स्तंभ को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? अशोक स्तंभ को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो 62 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जेम्स प्रिंसेप ने। जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस में सर्वप्रथम अशोक स्तंभ को पढ़ने में सफलता पाया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि तारों के तारों के बड़े बड़े गुच्छे को क्या कहते हैं? तो 63 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उसको हम लोग गैलेक्सी कहते हैं और गैलेक्सी अरबों तारों का एक विशाल निकाय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 64 कह रहा है कि जब लाल फूल हरे रंग के शीशे के टुकड़े से देखा जाता है तो वह कैसा प्रतीत होता है? तो 64 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वह काला प्रतीत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही जोड़ी सुमेलित है? तो 65 का राइट आंसर हो जाएगा यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि तीन और चार जो है वह सही सुमेलित है, यानी कि का, कांजीवरम साड़ी तमिलनाडु सही है और गामसा असम जो है ये आपका सही है। तीन और चार आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है सुमेलित करना है, आपको मुद्रा दिया हुआ है, तो 66 का राइट आंसर करना है कुवैत, ईरान, सूरीनाम, डेनमार्क। तो 66 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कुवैत की मुद्रा आपको हो जाएगा दिनार, ईरान की मुद्रा रियाल, सूरीनाम की मुद्रा आपका हो जाएगा गिल्टर और डेनमार्क की मुद्रा आपको क्रोन हो जाएगा, यानी कि 66 का right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है, 67 कह रहा है कि जनगणना 2011 के अनुसार बिहार की साक्षरता दर कितनी है? तो सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत। और भारत का साक्षरता दर पुरुष का 2011 के जनगणना के अनुसार आपका अस्सी दशमलव नौ प्रतिशत जो है वह भारत का साक्षरता दर पुरुष का हो जाएगा 2011 के अनुसार, और महिला का हो जाएगा आपको चौंसठ दशमलव छः प्रतिशत हो जाएगा। और सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य आपका केरल हो जाएगा, जो कि उसका चौरानवे प्रतिशत साक्षरता है। और सर्वाधिक साक्षरता वाला भारत का धर्म 2011 के अनुसार जैन धर्म हो जाएगा, जिसका 94 परसेंट साक्षरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है कि पादपों में संचित भोज्य पदार्थ है, तो 68 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मंड। पादपों में संचित भोज्य पदार्थ को मंड कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 69 कह रहा है, 69 कह रहा है कि निम्नलिखित में से खुले बाजार की क्रियाएं किस नीति का अंग है, तो 69 का राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर बी, यह साख नीति का अंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है, 70 कह रहा है कि फसलों पर आक्रमण करने की कीट की प्रायः कौन सी अवस्था अधिक हानि पहुंचाती है, तो 70 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इमेगो। फसलों पर आक्रमण करने की कीट की प्रायः इमो इमेगो अवस्था अधिक हानि पहुंचाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 71 कह रहा है कि लोकतंत्र सूचकांक की सूची में शीर्ष स्थान किस देश को दिया गया है, तो 71 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नॉर्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 72 कह रहा है कि इंद्रधनुष बनने का कारण नहीं है, तो 72 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि व्यतिकरण। इंद्रधनुष बनने का कारण व्यतिकरण नहीं है। इंद्रधनुष दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक इंद्रधनुष और द्वितीयक इंद्रधनुष। द्वितीयक इंद्रधनुष प्राथमिक इंद्रधनुष की अपेक्षा कुछ धुंधला दिखाई पड़ता है और इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं और यह वर्षों के दिनों में सूर्य के विपरीत दिखाई देती हैं और इसमें अपवर्तन, परावर्तन तथा पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 73 आपका कह रहा है, 73 क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस रोग का टीका मुंह द्वारा दिया जाता है, तो 73 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पोलियो। पोलियो की टीका की खोज जोनास साल्क ने किया तथा पोलियो ड्रॉप की खोज अल्बर्ट सबिन ने की। और टीबी के टीबी ऑप्शन नंबर सी कह रहा है तो टीबी के जीवाणुओं की खोज रॉबर्ट कोच ने किया और पोलियो के टीका पोलियो के टीका मुंह द्वारा ही दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि जनरल मुक, मनोज मुकुंद नरवाने कौन है, तो 74 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भारत के थल सेना अध्यक्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि निम्नलिखित किन आरंभिक राष्ट्रवादियों ने अंग्रेजों के आर्थिक शोषण का निकास सिद्धांत दिया, यानी कि ड्रेन थ्योरी का सिद्धांत किसने दिया? तो 75 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी ने, यानी कि रमेश चंद्र दत्त, पंडित एम जी रानाडे, दादा भाई नौरोजी और गोपाल कृष्ण गोखले, यानी कि सभी ने ड्रेन थ्योरी का सिद्धांत दिया। और सर्वप्रथम आर्थिक शोषण का उजागर दादा भाई नौरोजी द्वारा अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में किया गया और धन निकास सिद्धांत के द्वारा भारत के राष्ट्रवादियों ने ब्रिटिश सरकार के वास्तविक चरित्र का उजागर किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि आहार श्रृंखला यानी कि फूड चेन के विभिन्न स्तरों पर ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, इन स्तरों को कहते हैं। तो 76 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि ट्रॉपिक लेवल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा 77 कह रहा है कि जो, जो राष्ट्रीयन कहलाते हैं, जो राष्ट्रीयन कहलाते हैं, तो 77 का राइट, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि यहूदी जाति के अनुयायी को हम लोग जो राष्ट्रीयन कहते हैं। उसके बाद आपको न्यू ओल्ड टेस्टामेंट जोन है यहूदी धर्म का प्रसिद्ध पुस्तक है और हिटलर ने यहूदी पर भारी अत्याचार किया। और बौद्ध धर्म का धार्मिक ग्रंथ जो है वह पुस्तक त्रिपिटक है। और किर्गिज जो है ऑप्शन सी में जो दे रहा है यह मध्य एशिया में पाई जाने वाली जनजाति है। 78 कह रहा है कि निर्णायक मत देने का अधिकार नहीं होता है, तो 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राज्यसभा के उपसभापति को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि bring the body here, bring the body here का संबंध किस रिट से है? तो 79 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बंदी प्रत्यक्षीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2019 में 117 देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो 80 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 102वां स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है कि भारत सरकार ने किस दिन को प्रवासी दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो 81 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 9 जनवरी को। भारत सरकार ने 9 जनवरी को प्रवासी दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है और अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा 9 जनवरी को प्रवासी दिवस मनाने की घोषणा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है कि तमस उपन्यास के रचनाकार है, तो 82 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि भीष्म साहनी। तमस उपन्यास सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में भीष्म साहनी द्वारा लिखी गई और भीष्म साहनी के भाई फिल्म अभिनेता बलराज साहनी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा है कि यूनानी, कुषाण एवं शकों से कई ने हिंदू धर्म के स्थान पर बौद्ध धर्म को अपनाया क्योंकि, तो 83 का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जाति प्रथा से अभिभूत हिंदू धर्म की ओर वे आकर्षित नहीं हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है कि गूगल इंडिया ने निम्न में से किसे नया कंट्री मैनेजर नियुक्त, नियुक्त किया है? गूगल इंडिया ने निम्न में से किसे नया कंट्री मैनेजर नियुक्त किया है? तो 84 का राइट आंसर हो जाएगा option number A Sanjay Gupta को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 85 कह रहा है कि शिवाजी के अष्ट प्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह था, तो 85 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उसे हम लोग सुमंत कहते थे, सुमंत वो कहा जाता था। शिवाजी के अष्ट प्रधान में सुमंत जो था वह विदेशी मामलों की देखरेख करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अच्छा ऑप्शन नंबर ए में जो दे रहा है पेशवा, तो पेशवा जो था यह अष्ट प्रधान का पद सर्वाधिक महत्वपूर्ण सम्मान का होता था, जो प्रधानमंत्री कहलाता था और राज्य का प्रशासन की देखरेख करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 86 कह रहा है कि पूर्व की ओर बहने वाली भारत की निम्नलिखित नदियों में से किस एक में निम्नावलन यानी कि डाउन, अ, वार्पिंग के कारण विभ्रंश घाटी यानी कि रिफ्ट वैली है? तो 86 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि दामोदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है कि no one is too, no one is too small to make, to make a difference, no one is too small to make a difference शीर्षक पुस्तक किसकी नव प्रकाशित रचना है? तो 87 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ग्रेटा थुनबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 88 कह रहा है कि 1927 में साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया क्योंकि, तो 88 का राइट आंसर आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन ए में ही जो दिया हुआ है यही हो जाएगा, क्योंकि कमीशन में कोई भारतीय सदस्य नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 89 कह रहा है कि स्टार्च और सेलुलोज के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो 89 का आपको राइट आंसर करना है, तो 89 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि आयोडीन के साथ रंग प्रदान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है कि वर्ष 2019 के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कारों के अंतर्गत हिंदी के किस रचनाकार को चुना गया है? तो 90 का राइट आंसर हो जाएगा option number A Nand Kishore Acharya को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 91 कह रहा है कि अकबर ने बिहार को मुगल साम्राज्य में मिलाया, तो 91 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 1576 ईस्वी में। अकबर ने बिहार को मुगल साम्राज्य में 1576 ईस्वी में मिलाया और अकबर ने 1574 से 76 ईस्वी के बीच मुल्ला दाऊद के बिहार में विद्रोह को दबाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 92 कह रहा है कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे, तो 92 का राइट आंसर हो जाएगा option number A Jayaprakash Narayan. Bihar socialist party के संस्थापक जयप्रकाश नारायण थे और कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना 1934 ईस्वी में पटना में किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 93 कह रहा है कि निम्न पदों में से कौन सा पद हॉकी खेल से संबंधित है? तो 93 का राइट आंसर हो जाएगा option number B, short corner जो है वह हॉकी खेल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 94 कह रहा है कि बिहार किस गोलार्ध में स्थित है? तो 94 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यह उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। और बिहार का अक्षांशीय विस्तार 24 डिग्री बीस, बीस मिनट दस से 27 डिग्री इकतीस पंद्रह उत्तरी अक्षांश है और अक्षांश यह ग्लोबल पर पश्चिम से पूर्व की ओर खींची गई काल्पनिक रेखा है और दो अक्षांशों के बीच का दूरी 111 किलोमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है कि सोडियम वाष्प लैंप प्रायः सड़क प्रकाश के लिए प्रयुक्त होते हैं क्योंकि, तो 95 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि इनका प्रकाश एक वर्णी है और पानी की बूंदों से गुजरने पर विभक्त नहीं होता, यानी कि 95 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 96 कह रहा है कि हर्ष के दरबार में ह्वेन सोंग को एक दूत के रूप में किसने भेजा था? तो 96 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ताई सुंग। ह्वेन सोंग को हर्ष के दरबार में ह्वेन सोंग को एक दूत, एक दूत के रूप में किसने भेजा? तो ताई सुंग ने। और हेन सोंग जो थे वह 629 से 44 ईस्वी के बीच भारत आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 97 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से दो केंद्र शासित प्रदेश मिलकर एक केंद्र शासित प्रदेश हो जाएंगे? कौन से दो केंद्र शासित प्रदेश मिलकर एक केंद्र शासित प्रदेश हो जाएंगे? तो 97 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दमन दीव एवं दादर और नागर हवेली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 98 कह रहा है कि भारत में डिब्बे बनाने के लिए नए कारखाने की स्थापना किस शहर में की जा रही है? वह है, तो 98 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रायबरेली। भारत में डिब्बे बनाने के लिए नए कारखाने का निर्माण उत्तर प्रदेश के रायबरेली, रायबरेली में किया गया और छपरा में रेल पहिए का निर्माण किया, किया जाता, किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस मोबाइल ऐप का इस्तेमाल बिजली भुगतान में पारदर्शिता के लिए किया जाता है? तो 99 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्राप्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, और अंतिम क्वेश्चन आज का हो जाएगा कि पोर्ट ब्लेयर के समीप की प्रसिद्ध ब्लेयर प्रवाल भित्ति, पोर्ट ब्लेयर के समीप की प्रसिद्ध ब्लेयर प्रवाल भित्ति मृत हो रही है। तो 100 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भूमंडलीय उष्मन, उष्मन के कारण। पोर्ट ब्लेयर के समीप की प्रसिद्ध ब्लेयर प्रवाल भित्ति मृत हो रही है तो भूमंडलीय उष्मन के कारण। तो दोस्तों यह थे बिहार एसआई प्रारंभिक परीक्षा 2020 का Practice Set 08। इससे पहले दोस्तों हम 7 प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट था कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसे सब्सक्राइब कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। और दोस्तों आपसे एक और रिक्वेस्ट था कि आप पूरा वीडियो देखिएगा, क्योंकि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।